परिचय रेशम से बने वस्त्रों को पहनना कौन पसंद नहीं करता? रेशम की चमक और इसका मुलाएम स्पर्श इसे सब की पसंद बनाता है. भारत की रेशमी साणियां विश्व प्रसिद्ध हैं। भारत में रेशम को शुभु मना जाता है। और ये त्योहारों और उस्सवों से संबंदित है। चाहे ये दिवाली, दशहरा या दुर्गपुजा हो या फिर सगाई। विवा या परिवार में किसी नए सदस्य का आगमन। रेशम उस अफसर की शोभा बढ़ा देता है। इस पार्ट में हम रेशम की विशेष्टाओं और इसके प्रकार के बारे में जानेंगे। और ये समझेंगे कि रेशम के कीट से रेशम किस प्रकार प्राप किया जाता है। उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। ये समझाना कि रेशम क्या है। रेशम का इतिहास जानना। रेशम की विशेष्टाएं बताना, रेशम के कीट का जीवन चक्र समझाना, कोकूनों से रेशम प्राप्त करने की प्रक्रिया का वर्णन करना. रेशम रेशम उम्दा मजबूत, बनावट और चमक वाला एक प्राक्रितिक प्रोटीन फाइबर है. रेशम की चमक इसकी त्रीयामी प्रिस्मनुमा सनचना का परिणाम होती है. रेशम का उत्पादन कई कीटों जैसे रेशम के कीट, मदुमख्य, ततया दूरा होता है. और चीटियां इसका प्रयोग अपना घोसला बनाने में करती हैं. मकडी भी रेशम का उत्पादन करती है लेकिन रेशम के कीट द्वारा बनाए गए रेशम के समवर्थन से रेशम के वस्त्र बनते हैं रेशम का इतिहास रेशम की खोच करीब 3500 साल पहले सर्व प्रथम चीन में एक चीनी महरानी ने की थी भारत में ऐसे प्रमाण मिले हैं कि सिंधु घाटी की सभेदा में रेशम का प्रयोग होता था आज भारत रेशम का दूसरा सबसे बड़ा निरियातक है इसका बड़ा भाग करनाटक में उत्पादित होता है भारत रेशम का सबसे बड़ा उपभोगता भी है धरम वरम रेशम, कांजी वरम रेशम, मैसूर रेशम, बनारस रेशम, मुर्शिदाबाद रेशम इत्यादी, भारत के कुछ प्रसिद रेशम है रेशम की विशेष्टाएं इसका रखरकाओ, आसान होता है रेशम के प्रकार तसर रेशम, मुगा रेशम और कोसा रेशम, रेशम के विभिन प्रकार है ये रेशम, विभिन कीटों द्वारा काते गए कोकूनों से प्राप्थ होते हैं शहतूत रेशम, रेशम की सभी शृणियों में सबसे प्रसिद्ध है और इसका उत्पादन शहतूत रेशम कीट से होता है, जो शहतूत के पेड़ पर पलते हैं, इन कीटों का पालन घर के अंदर होता है और इन हैं पूर्णता पालतू बना लिया जाता है ज्यादा तर वैवसाइक रेशम, शेहतूत रेशम होता है इस कीट के कोकून से प्राप्त रेशम, मुलायम, चमकदार और लचीला होता है और इसे सुन्दर रंगों में रंगा जा सकता है रेशम कीट का जीवन चक्र एक रेशमी कीट का जीवन अति सूक्ष्म अंडे देने से शुरू हो जाता है और एक सुन्दर कीट के निकलने के साथ समाप्त होता है आईए रेशम कीट के जीवन के विभिन चरणों को देखें मादा, रेशम, कीट गर्मियों के अंत में छोटे अती सूक्षम अंडे देती है بसंत तक वे सुप्त रहते है बसंत आते ही इन अंडों से छोटे काले लारवा निकलने लगते है ये लारवा शेहतूत के पत्ते खाकर जीवित रहते हैं और बड़े होते जाते हैं इसके बाद वे अपने चारों तरफ रेशम का एक सुरक्षात्म कोकून काते हैं। ये कोकून सफेद और सुनहले रंके होते हैं। कोकून के भीतर लार्वा प्यूपा में परिवर्तित होता है। लार्वा प्यूपा में परिवर्थित होते हुए कुछ भी नहीं खाता, दो या तीन हफ़ते बाद कोकून से सुन्दर रेशम कीट बाहर निकलता है. कोकून से रेशम रेशम को कोकून से संसाधित किया जाता है. एक बार रेशम कीट अपने चारों तरफ सुरक्षात्म कोकून कात लेता है, फिर इन कोकूनों को रेशम के फाइबर को कीट से अलग करने के लिए गर्म पानी में उबाल लिया जाता है. प्रते कोकून एक रेशम के तागे से बना होता है. युकती है कि तागे का एक सिरा पकड़ लिया जाए. इसके बाद कोकून से रेशम का तागा छोड़ाना आसान हो जाता है. कोकून से रेशम निकालने की प्रक्रिया को रीलिंग कहते हैं. इन रेशम के तागों का प्रयो रेशम के वस्त्र बनाने में किया जाता है। रेशम कीट रेशम के कीडे का लारवा होता है। रेशम फाइबर रेशम कीट द्वारा काता गया कोकून होता है।